इस्राइल फिलिस्तीन के बीच जारी संघर्ष गुजरते दिन के साथ बत से बत्तर होते जा रहे हैं नौवे दिन भी यूद जारी है इस्राइल फिलिस्तीन के बीच बमों और मिसाइलों की बहुचारे दिन बदिन तेज होती जा रही है साथ ही उत्तरी इस्राइल लेबनान सीमा पर दोने देशों के सेनाओं के तरफ से गोलीबारी जारी है इसके बाकि यह पूरा पाड़ी यह पूरा पाड़ी यह पूरा पाड़ी लेबनॉन है इसके बाद में आगे जाएंगे तो जोडन, जोडन आएगा जोडन के बाद में सूरिया, सीरिया, सबका ये थीनों तरफ से घिरा हुआ है, पूरा, और इसराइल के चालों तरफ मुस्लिम कंट्रीज है, इदर आप देख रहे हैं कि लेबनोन ये पूरा लेबनोन का है, पू और इन गाओं को भी अभी तक वर्णिंग दीजा चुकी है, और खाली कराया जा चुका है, इनमें अभी कोई भी फैमिली बगर है, कोई भी आत्मी बगर नहीं रहे रहे है, कालो जी कल से यहां पे लेबनन और इस्रेल के इस बॉर्डर एरिया में कल से मिसाइल आपक शु का है और किनों अभी हॉस्पिटल में है, क्या हालत है अभी इस लेबनन और इस्रेल के इस बॉर्डर एरिया में हालात तो बहुत सही नहीं है, मतलब इसको सही नहीं कैसे कि आप लोग यहां पे डर हुए हैं, और क्योंकि अभी जो यह जो गाजा का जो साउथ इस्रेल में जो मेटर हुआ है, तो पूरी मतलब से नमा पे लगी हुए है, और यहां पे लेबनन है, वो इसी मौक्रे का फायदा उठाकर, और on the same time, वो भी मतलब कुछ ने कुछ करने की सोचरी है, लेकिन मैं आपको सभी वो दर्शिकों को बता देना चाहता हूँ, क्योंकि इस्रेल क पूरी डिफेंस टीम ने कल प्रेंस कॉंफेंस भी बपला था, यहां पर पूरी तयारी है, यहां पर आप जाएंगे तो यह तेंकर वगड़ है, सब दिखेंगे आपको पूरा विलेज, पूरा विलेज यह सोल्जर से बढ़ा हुआ है, यहां पर आपको बहुत ही टाइट सिकुरिटी है, हम यहां पर खड़े हैं, यह हमारे पीछे आप देख रहो है, यह में जो टाउन में रहता हूं उस ताइम की आखरी बोडर है, इसके बाद में इस्राइली विलेजेस हैं, और उसके बाद में वह ले बना होना गया, तो बहुत ही डर का माहूल है, ऐसी बात हमेली का जो फेमिलीस थी, वो यहां से जा चुकी कि कोई भी आज के टाइम में मतलब इसे डर के माहल में नहीं रहना चाहेगा, बाकी गोर्मिन ने भी यहां पर वार्निंग दी थी कि कभी यहां पर हमला हो सकता है, तो जिससे को भी सेफ जगह जाना है, वो अपना सेफ ज यह विलिजेस वगरण देख रहे हैं, जो सब इस्रैली विलिजएस हैं, उसके बाद में आपको दिखेगा एक सेकिंड पहडी, जो प्लीन हो चुका है, येखना है, और उसके बाद में आपको वहां पर जो थोड़े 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 हलक खलके मकान दिख जो dich करके दिखाएंगे तो वाइट वाइट से वहां पर आपको लेबनन है यह लेबनन की विलिज हैं तो मतलब यह बहुत ही बॉर्डर का फासला तकरीबां दस से पंदरा किलोमेटर की बीच में हैं तो यह बहुत ही क्लोज मामला है कालो जी आप आप इंडियन हो आप पुशकर से हैं तो आपको कोई दिक्त हो रहा है यहां पर आप कैसे पील कर रहा है अबी तो देखिए हम यह पर यह रहते हैं मेरा मकान भी यही पर है और दस साल हो गए और थोड़ा डरका माहूल है लेकिन हम यही पर हैं कि की और दूसरी पर में इसी टाइम में मतलब मेरे घर पे ही तक्रिबर 40-50 और 100 आदमी, 1500 जितना भी हो सकता है मेरे से खाना बनाके इंडिन खाना बनाके वेजिटेरन खाना बनाके इनको soldier को सर्व कर रहे हैं भी अब इसरेली जो फॉज है इसरेली फॉज के जो जो soldiers है unके लिए खाना बना के आप भेज रहे हो। हाजी। क्या खाना बना रहे ह। हम उनके लिए थाली बना रहे हैं। थाली में हमारा restaurant का नाम भी थाली है। दाल है, चामल है, mix is, आलोगोबी है, Rice है, और वह बना कि हम सब आहँ पे दे रहे हैं। वेजिटेरीन वीगन सौलडे से सब खास हूए। सब को खाथ सके और यह आज 10 साल से हम यहां रह रहे हैं। हमन यहां बहुत नाम खमाया है। हमने विज्स भी हमारा यही है, मकान भी है है। सब कुछ मिला है। तो आज इस दुख सी गड़े में हम भी इजल के साथ खड़े हैं और जो हमसे हो सकता है हमसे अपनी तरफ से सेवा कर रहे हैं और हम भी यही चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी यह जो डर का माहौल बना हुआ है इस से में छुटकारा मिले और बाकी जो रेगुलर जैसा टाइम चलता था इसरेयल में वो ताइम हमरा कम बेख हो जाएं जितना जल्दी हो सकें कालो जी अभी आज रवी वार है कल शनी वार था हाजी शनी वार हिजबुल्ला जो मिलिटेंस हैं उन्होंने रॉकेट हमला चलाया इसरेयल के ऊपर रात को आईडिएफ नहीं ये भी बताया क कि इसरेयल से भी कुछ मिसाइल अटैक हुए तो ये पूरा इलाका पूरा इलाका इसरेयल लेबनन जॉर्डन इन तीनों देशों से गिरा हुआ है हाजी तो अगर अगर यहां पे भी हमला शुरू हो जाए साउथ में अलरी हो रहा है इसरेयल में अलर्ट में भी अगर फु जुली थी गाजा का जो अटेक है गाज का गाट जुक डिक था उस त्रेम से अटेक को देना बहुत जरूरे था यह जरूरी में और सबके जरूरी ऐ आते आज दुनिया की सबसे बड़ी समश्या है और उस्सी को खतम करने के लिए इसरेयल वहां पर लगा हुआ है लेकिन अगर इसका फायदा उठा कर अगर यह मुस्रिम जो दूसरे कंट्री लेबनान है और हिजबला है अगर यह आते हैं तो अमेरिकन राष्टपती ने अपने प्रेंस कोंफरेंस में बहुत अच्छे तरीके समझाया है कोई भी अगर इस मोके का फायदा उठाना चाहता है तो उसके लिए मेरी एक राय है डॉंट और यहां पर जो इस्राइली आर्मी है वह फुल प्रेशर में तैयार खड़ी है मैं आपको बता सकता हूं मैं रोज सोता हूं यहां पी रोज बहुत प्लेंल जाते हैं बहुत आओ आवा आती है बहुत äng युद्ध होगा तो यहां से भी पूरी तयारी है मैं आपको यह पका वादा करना चाहता हूँ इस्रैल के आर्मी को आप ठाना भेज रहे हो उनके लिए इस्रैली आर्मी के लिए आपका मेसिज क्या होगा मैं इज्याली आर्मी को एक ही बात बोना चाहता हूं कि आप हमारे लड़ रहे हैं और हम आपके लिए तैयार हैं एक दूसरे के साथ से ही यह जंग जीती जा सकती है और मैं सभी इज्याली सोल्जर को सेलूट करता हूं जो अपना वेकेशन छोड़के कोई थालेंड में था क कोई पुर्तगाल में था कोई मेक्सिको में था कोई इंडिया में था सब वहां से छोड़के ओन डरे रिलर्ट वह यहां पर आज खड़े हैं बोर्डर पर आके इसकी अभी एक दिन पहले शादी हुई थी वह बोर्डर पर आके खड़ाया